हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है झींगे की रेसिपी। जी हाँ, प्रॉन की रेसिपी। ये देखिए कितना टेस्टी, कितना लजीज है ये। और इस झींगे को मैंने बहुत ही इजी वे में बनाकर तैयार किया है। झींगे की रेसिपी इससे और आसान हो ही नहीं सकता। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि इसमें मसाला हमें क्या-क्या लेना है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ नौ से दस पीसेस लहसुन की छिली हुई कलियाँ। इसके बाद धनिया पाउडर लेंगे और मछली में हम पीली वाली सरसों अगर यूज़ करते हैं तो मछली का टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो पीली वाली सरसों ले रहे हैं और लाल मिर्च पाउडर लेंगे। इसके बाद लेंगे हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच। मैं इसमें ले रही हूँ साबुत काली मिर्च थोड़ी सी और जीरा ले रही हूँ थोड़ी सी साबुत ही। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। इसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी लेंगे टेस्ट के लिए और थोड़ी सी मेथी की सीड्स। इससे एक मछली का टेस्ट बहुत बढ़ता है। और मछली बनाने के लिए सरसों का तेल हम यहाँ पर ले रहे हैं। तो सबसे पहले हम मसाला बना लेंगे। लहसुन एक छोटी चम्मच, काली मिर्च एक छोटी चम्मच, जीरा और अब हम डेढ़ बड़ी चम्मच धनिया पाउडर इसमें डालेंगे। सभी मसाले को एक साथ मिक्स करके और एक ही बार हम पीस कर रेडी कर लेंगे। अब ये पीली वाली सरसों हम लेंगे तीन बड़ी चम्मच। पीली वाली सरसों से मछली का टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ता है, इसलिए मैं पीली वाली सरसों ही यूज़ करती हूँ मछली में। तो ये हो गया सरसों। अब ये लाल मिर्च पाउडर, इसे मैं लूँगी डेढ़ बड़ी चम्मच। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अनुसार ही इसे लें। हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच और इसमें अब थोड़ा सा पानी हम मिक्स करेंगे और इसका पतला पेस्ट बना लेंगे पीस कर। तो ये हो गया हमारा मसाला तैयार। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे इस तरह से पीस कर बिल्कुल पतला बना लें। अब इसे हम साइड में रखेंगे और इसके बाद झींगे को तब तक साफ़ करके रेडी कर लेते हैं। ये है हमारा साढ़े सात सौ ग्राम झींगा। इसे अब मैं साफ़ करके दिखाऊंगी कि किस तरह से हमें इसे साफ़ करना है। तो ये रहा आगे का पार्ट, हेड, इसे हम हटा देंगे पूरा। और ये टेल की तरफ ये देखिए ये नुकीला सा है जो कि आपको साफ़ करते समय चुभ सकता है, तो इसे भी तोड़ लेंगे। इसके बाद यहाँ से एक धागे जैसा ब्लैक निकलेगा, ये देखिए ये इसका आंत है, इसे भी हम हटा लेंगे। और इसी तरीके से हम सभी झींगे को तैयार कर लेंगे। हेड हटाकर टेल की तरफ ये नुकीला पार्ट हटा दिया और यहाँ से ये धागा जैसा पार्ट निकालेंगे और इसी तरीके से हम सभी को रेडी कर लेंगे। नमक हल्का इसमें डालेंगे और पानी थोड़ा सा, और पहले हम अच्छी तरह से इसे धो लेंगे ताकि इसका जो स्मेल है वो नमक के साथ निकल जाए।
नमक डालने से मछली अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है और इसका जो स्मेल है वो भी अच्छी तरह से हट जाता है। तो हमने पानी को चेंज कर लिया और इसी तरह से पानी को चेंज कर करके चार से पाँच बार झींगे को हम साफ़ कर लेंगे ताकि पूरी तरह से जो झींगा है हमारा साफ़ हो जाए। हमने साफ़ करके एक बाउल में निकाल लिया इसे। अब इसी में हम जो पिसा हुआ हमारा मसाला है उसे डाल लेंगे सारा मसाला को। तो हमने मसाले को उसमें डाल लिया। अब स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे इसमें ध्यान से और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। एक कढ़ाई लेंगे या फिर पैन और उसे गर्म करेंगे। गर्म होने के बाद उसमें डालेंगे हम सरसों का तेल और तेल भी गर्म होने देते हैं। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे ये मेथी के दाने जो आधी छोटी चम्मच है और इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। इसके बाद ये कसूरी मेथी और थोड़ा सा इसे हिला लेते हैं। अब डालेंगे इसमें मिक्स किया हुआ मसालों के साथ ये झींगा। गैस का फ्लेम हाई ही रखेंगे अभी। झींगा डालकर एक से दो मिनट इसे इसी तरह से छोड़ेंगे और एक से दो मिनट के बाद इसे अब हम चलाएंगे और इसी तरह से चलाते हुए हम झींगा और मसाले को एक साथ ही भूनेंगे जब तक कि तेल ना इसमें से छोड़ दे। चाहे तो बीच में हम एक दो बार इसे ढककर भी भून सकते हैं। और ये देखिए बहुत अच्छी तरह से झींगा हमारा भुना जा रहा है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखें अपने ज़रूरत के अनुसार और इस तरह से मसाले को झींगे के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाला जो है वो तेल छोड़ने लगा है और अच्छी तरह से झींगा मसाले के साथ भुन गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें अब हम ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ पानी और इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है ये झींगा बनाने का फ्रेंड्स। थोड़ा सा पानी इसमें हम और डालेंगे और अब हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। झींगा मेरा थोड़ा सा छोटा है, अगर आपका साइज़ में थोड़ा बड़ा हो तो चार से पाँच मिनट इसे पकने दें मीडियम टू लो फ्लेम पर। और गैस को हम कम कर देते हैं और दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए ये प्रॉन हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है और बहुत ही लाजवाब खुशबू आ रही है इसकी। गैस को मैंने बंद कर दिया और दो से तीन मिनट छोड़ने के बाद ये देखिए बहुत ही टेस्टी यम्मी झींगा हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो बहुत ही इजी तरीका है ये झींगा बनाने का। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी है। आप एक बार बनाएंगे तो आप कभी भी इसका टेस्ट नहीं भूल पाएंगे। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर से कोई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए एंजॉय कीजिए। Take care, bye bye.